बैठेंगे, चुपचाप बैठेंगे। बसोर जाति को रिजर्वेशन मिलना चाहिए और इसके लिए आवाज उठाने के लिए दस पांच लोग यहां मौजूद हैं। हम भी आपके, हम इस बात के पक्षधर हैं कि किनको लाभ मिला वो पता होना चाहिए और किनको लाभ अभी तक नहीं मिला वो भी पता होना चाहिए। जी ना जी
देखिए, सत्ता सुंदरी से जब दूरी हुई तो राहुल गांधी को विश्व सुंदरी की लिस्ट दिखाई दी। विश्व सुंदरी की लिस्ट उन्होंने देखना शुरू की और उसमें देखा कि कौन नहीं है, कौन क्या है।
भाई चुपचाप खड़े रहेंगे। हाँ जी,
का, Congress का अवसाद कहें या राहुल गांधी का अवसाद कहें, दो दिन पहले राहुल गांधी जम्मू कश्मीर की यात्रा पर थे। काका कालेलकर की रिपोर्ट को अगर नेहरू ने माना होता तो इस देश के दलितों, पीड़ितों, वंचितों का दूसरा स्थिति होता। बीपी मंडल की रिपोर्ट को अगर इंदिरा गांधी ने फ्रिज में नहीं फेंक दिया होता तो आज इस देश के दलितों, पीड़ितों, शोषितों को अन्याय मिल गया होता। उनका पिता राहुल राजीव गांधी ने तो सबसे लंबा स्पीच दिया है पार्लियामेंट के पटल पर, वो आरक्षण के खिलाफ दिया है, एक घंटा पैंतालीस मिनट।
मैं आपको रोकता
एक मिनट नहीं भेजो, बात पूरी नहीं हुई है, let me complete. दो दिन पहले राहुल गांधी कहाँ थे? जम्मू कश्मीर में थे, जहां की वाल्मीकि समाज को, गुज्जरों को, बकरवारों को सत्तर साल से उनको बाबा साहेब के संविधान से आरक्षण नहीं मिला था। वहां की बेटियां एमबीबीएस करने के बाद भी झाड़ू लगाती थी। आज लखपति दीदी बना रहे हैं हम, क्यों नहीं? और जो नेशनल कॉन्फ्रेंस, एक मिनट प्रतीक जी, मामला बहुत सेंसिटिव है, मामला नहीं नहीं टिप ऑफ the iceberg से बात नहीं बनेगी, बात पूरी होनी चाहिए, बात मक्कारी की नहीं होनी चाहिए, नहीं मक्कारी नहीं, मेरी मैं let me complete, नहीं let me let me इसको पूरा कर दूं।
राइट, अरे मैं आ गया, मैं नहीं, मैं, मैं अच्छा मैं कह रहा हूं, नहीं नहीं भाई, मैं आपको, मेरी बात सुनिए, मेरी बात, मैं छोटे छोटे टुकड़ों में आता आऊंगा। मैं
अगर बेटियां वहां पर सत्तर साल से दलित समाज वहां सिर्फ बाथरूम साफ करता है, एमबीए करने के बाद, एमबीए एमबीबीएस करने के बाद दोबारा से नेशनल कॉन्फ्रेंस कर तीन सौ सत्तर लगाकर फिर वाल्मीकियों से झाड़ू लगवाएंगे, उस पर राहुल गांधी क्यों चुप हैं?
सवाल यह था कि ये जब मुद्दे, भाई नहीं, कोई ताली, आज कोई ताली बजने ना कोई जीत रहा है और ना कोई हार रहा है, तो बराए मेहरबानी कोई ताली नहीं बजाएगा। ना तो किसी को, ना तो किसी को पहलवानी यहाँ पे करनी है, और जिनको पहलवानी करनी है, जिसके ऊपर ताली ठोकनी हो जाओ, क्योंकि जिनके लिए और जिनके लिए बात हो रही है वो भी अपने ही हैं और अपने समाज के हैं, इसलिए ताली बराए मेहरबानी ना बजाइएगा, वरना यहां से चले जाइएगा। और डिस्टर्ब जिसने किया, मैं समझ लीजिए, आज मैं ये कह रहा था संविधान एक ही तो है, पूरे देश में एक ही संविधान रहेगा। मोबाइल फेंक दूं क्या उठा के? संविधान तो एक ही है, संविधान एक ही लागू रहेगा। तो ये कैसे हो सकता है कि बाबूजी, ये कैसे हो सकता है कि एक पूरे देश में एक संविधान चल रहा हो, जम्मू कश्मीर में दूसरा संविधान हो? अगर आप आरक्षण के फेवर में हैं या आरक्षण के फेवर में हैं, तो जम्मू कश्मीर में वो जो वाल्मीकि समाज है उसको भी तो वोट डालने का अधिकार होना चाहिए ना। तो अगर आप 370 और 35 ए को खत्म करने या स्क्रैप करने वालों के साथ या उनके साथ गठबंधन, हालांकि मालूम है अभी आपका नहीं आया अभी घोषणा पत्र, उसका इंतजार है। तो ये सवाल है जी। इधर एक बंदा खड़ा हुआ था जी, आओ आगे आओ, आप ही से कह रहा हूं, क्या नाम है?
मैं संतोष कुमार,
संतोष, बहुत बहुत स्वागत है आपका। कहां से आना हुआ?
मैं यूपी अलीगढ़ से हूँ।
बहुत बहुत स्वागत है जी। कुछ कहना चाहते हैं?
सर ये आरक्षण के जो ऐसे ये कह रहे हैं ना छुआछात, छुआछात तो देखो अभी वहाँ पे बसोड़ समाज के खड़े ये सब लोग बैठे हैं, एक कुर्सी इनके लिए भी डाल देते, डाल देते कि नहीं है का? तो छुआछात ये लोग आज ये कर रहे हैं Congress वाले, है ना? तो ये सत्तर साल में कहाँ गए थे ये? हैं? उनके भी सम, उनके क्या नाम है, कित, कितने कितने लोग, एक मिनट सर, एक मिनट सर, एक मिनट।
राज उनका है, आज भी हम ही कर रहे।
तो कितने लोगों के यहाँ राहुल गांधी जी ने कितने लोगों के यहाँ खाना खाया, कितने लोगों के यहाँ गए, आज तो इन्हें दलों की बात समझ में आ रही है, है ना?
राइट राइट। सवाल तो आपने हमसे भी पूछ दिया, पॉइंट आउट तो आपने हमको भी कर दिया कि आपने अभी तक बसोर जात के लोगों को बुला के आगे बैठाला क्यों नहीं? हमको पता ही नहीं था। यह बहाना हो सकता है सर, यह बहाना हो सकता है कि मुझे पता ही नहीं था कि बसोर जाते, लेकिन मैंने शनिवार को इनको बुलाया था। बसोर समाज का एक व्यक्ति आए और यहां बैठ जाए आके। कोई एक, अब देखो आपस में न लड़ जाना, आपस में न लड़ जाना कि कौन जाएगा, क्योंकि नेता वही बन जाएगा। वहीं खड़े रहो, आगे यहां बैठ जाओ। अब सवाल यह है कि आपने आखिर कहा क्यों कि मिस इंडिया की लिस्ट देख रहा था और उसमें कोई ओबीसी नहीं दिखा, कोई एससी नहीं दिखा, कोई एसटी नहीं दिखा, कहा क्यों? प्रियंका राणा जी,
सभी को पहले तो जय श्री कृष्णा।
जय श्री कृष्णा।
और मैं तो एक ही बात कहूंगी प्रतीक जी, जिसकी जैसी सोच वो वैसी कहानी रखता है। कोई परिंदों के लिए बंदूक और कोई परिंदों के लिए पानी रखता है। तो यहाँ पर हम ओबीसी, आदिवासी और दलित की बात कर रहे हैं, यानी कि हम पिछड़े वर्ग की बात कर रहे हैं, दबे कुचलों की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर ये खुश होना और तालियां बजाना कि भाई नहीं नहीं इनको नहीं मिला और ये ऐसा नहीं है, सत्तर साल में बहुत काम हुआ और कुछ जो होना बाकी है वो आगे की सरकारें करने, करना है, उनको करना पड़ेगा। राहुल गांधी ने जो बोला, राहुल गांधी ने कहा कि मिस इंडिया के अंदर रिप्रेजेंटेशन नहीं है, उसका मतलब क्या है? उसका मतलब ये है क्या हमारी जो दलित बहनें हैं या आदिवासी बहनें हैं या जो पिछड़े वर्ग से आती हैं, क्या वो इस काबिल नहीं है? वो काबिल हैं, क्योंकि मैं भी उसी वर्ग से आती हूँ। मेरे जो वर्ग है उसके अंदर भी ऐसी कई महिलाएं हैं, ऐसी कई बच्ची हैं जो काबिलियत रखती हैं वहां पर उस ऊंचाई तक पहुंचने के लिए, लेकिन उनको वो अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती है। उनको मिलनी चाहिए और वो कैसे मिलेगी? सरकार पॉलिसीज बनाती है, जाति गणना होगी, उसके बाद पॉलिसीज बनेगी, उनको कैसे अपलिफ्ट करना है, स्किल डेवलपमेंट करना है।
नहीं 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 प्रियंका जी, एक चीज सर, सरकार पॉलिसीज बनाती है, लेकिन प्राइवेट इंस्टीट्यूशन और जो ये प्रतियोगिताएं होती हैं उसमें वो नियम नहीं लागू होता है।
सर, पिछड़े वर्ग को किस तरह से सरकारी स्कूल होते हैं, बहुत सारी चीजें होती हैं जिसमें
नहीं, मैं तो, मैं तो सिर्फ स्पेसिफिकली बात कर रहा हूं उस पर।
जिसमें आप उनको बहुत सारी चीजें प्रशिक्षण दे सकते हैं, बहुत सारा डेवलपमेंट कर सकते हैं, उनके बारे में सोच सकते हैं। तो क्या ये सरकार का दायित्व नहीं?
नहीं, मैं, मैं बिल्कुल, मैं तो वन बाई वन बात करूंगा प्रियंका जी। मैं कह रहा हूं कि फैशन प्रतियोगिता में कुछ नियम हैं और कुछ उसके उदाहरण हैं, उसमें नियम में बहुत सारी चीजें हैं, तो उन नियमों में कई चीजें लागू होती हैं, तो उसमें आरक्षण या उसमें एससी या कोई होगी। रीता फारिया मिस यूनिवर्स बनी पहली, रीता फारिया, तो रीता फारिया तो पारसी थी, हेडन बनी तो वो क्रिश्चियन थी। अब सवाल यह है कि कैसे एकोमोडेट किया जाए, ये बताइए आप, आप कोई तरीका बताइए, हम लोग चाहते हैं। जी
प्रतीक जी, अभी आपने कहा रीता फारिया, आपने एक का नाम लिया, यहाँ पे एक या दो की बात, एक या दो, एक या दो की बात नहीं हो रही है, यहाँ पूरे समाज की बात हो रही है, यहाँ पूरे देश की बात हो रही है, सारे देश की बेटियों की बात हो रही है।
चार ही बनी सिर्फ, तो मिस यूनिवर्स तो करें क्या?
तो उनको आगे बढ़ना चाहिए कि नहीं बढ़ना चाहिए, बस मुझे ये बताइए।
तो आगे जब बेटियों की बात हो रही है तो मैं ये कहूंगा कि ये साइंटिस्ट बने, अच्छा होगा बने। नाम क्या है बेटा?
विदेशना राज।
विदेशना तक बताएं, ये राज ना बताएं, क्योंकि राज बता देते तो राज खुल जाता है। प्रतीक तक तो ठीक है, bhaiyaji और अच्छा है, लेकिन जैसे कहा Prateek trivedi, राज खुल जाता है, यह मुश्किल है। तो देश की बेटियां बढ़े, आप ऐसे शो करती हैं, करती हैं ना, रैंप वॉक करती हैं, ठीक है। आज का शो मैं आपसे भी बात करूंगा ना, नीति शर्मा।
बात संवेदनशील मुद्दे की नहीं है, ये संवेदनशीलता बिल्कुल नहीं है, यहाँ पे षड्यंत्रशीलता है।
हाँ जी,
कौन कह, मतलब राहुल गांधी को अगर आप बालक बुद्धि कहते हैं तो ये बहुत छोटी बात होगी।
नहीं नहीं, ये मत कहिए, नहीं नहीं नहीं, I won't accept it.
राहुल गांधी, that is, that is what I want to convey.
हाँ, मैंने वो, वो, वो उनको राजनीतिक गलियारे में चलने दीजिए, लेकिन यहां एक्सेप्ट नहीं करेंगे जी।
Prateek ji, आपने बोला राज क्या है?
हाँ,
राज ये है कि ये षड्यंत्र है, विभाजन कैसे करना है। अंग्रेजों की बनाई हुई Congress, फूट डालो और राज करो।
तो अंग्रेज तो बाद में आपके यहां तो पहले ही चल रहा था कि वो, वो यहां पे साहब खड़े हैं तो वहां से आप यहां तक आ ही नहीं सकते, आपको जूते उतरने पड़ेंगे। तो अंग्रेज तो बाद में आए, समाज तो टूटा हुआ बिखरा हुआ आपका पहले से था।
तो अंग्रेजों ने उसको भुनाया और आज वही राहुल गांधी कर रहे हैं।
आ! यह बात पकड़ में आई इतनी देर बाद। बोले अंग्रेजों ने उसको भुनाया और राजनीतिक पार्टियां।